मेरे प्यार बैन भाजिए और में तरों के स्वापज हम बात करने वाले मोटा कोड़ टीली लाइट क्रीम के बारे बैने स्क्रीम के क्या फायदाय का नुखसाने श्ट्रमा पूर्जान कर जाने वाले उच्छेले दोस्तों विड़ी स्टार्ट करते हैं इस क्रीम को किस किस प्रोबलम यानि की तवचा पर किन किन प्रोबलमों में हम इसे यूज कर सकते है इस क्रीम को नमबर वन दोस्तों जिनको एकने की प्रोबलम है यानि की जिनके फेस पर यानि की चहरे पर दाने निकले है तो उन में ये काफी अच्छी चीज है दोस्तों आ नमबर थरी अगर आपके चहरे पर कील मोहशे वे मोहशों के छोटे छोटे गड़े हो तो आप स्क्रीम को यूज कर सकते हैं। नमबर फॉर अगर आपके चहरे पर पिमपल हो या पिमपल के पुराने से पुराने निसान हो तो आप इस क्रीम को यूज कर सकते हैं दोस्तों नमबर फाइव दोस्तों आपने देखा होगा देर रात जागने से आँखों के नीचे काले गहरे हो जाते हैं जिनको हम डार्क सरकल्स बोलते हैं तो दोस्तों आप इस क्रीम को आसानी से यूज कर सकते हो नमबर फाइव दोस्तों अगर आप तेज धूप में जाने से डरते हो जिससे की तेज धूप के कारण तवचा कालिप पड़ गई हो तो आप इस क्रीम को यूज कर सकते हो नमबर एट दोस्तों आपने देखा होगा कि डिलेवरी के बाद पेट पर निशान हो जाते है गाइज आप इस में भी इसे यूज कर सकते हो तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ परयोग विदी यानी कि इसको इसको इस्तेमाल करने का तरीका दोस्तो इस क्रीम को आपको रात में चहरे पर अत्वा पर भावी तवचा पर एक मिनट तक अच्छे से मसाज़ करे और पूरी रात लगी रहने दे दोस्तो क्रीम लगाने के बाद चहरे को गर्मी धूप हिट आदी से बचाओ रखना है आपको यानि कि आपको गर्मी में नहीं जाना है दूप में नहीं जाना है इस क्रीम को लगाने के बाद तो दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफैक्ट के बारे में यानि कि इसके नुकसान के बारे में बाजी बाजी बार किसी को सूट ना करे तो ये देखने को हमें मिल सकता है स्कीन ड्राइ, स्कीन अलर्जी, स्कीन डैड रेंस दोस्तों अगर आपको ये टूब सूट ना आए तो बिलकुल घबराए नहीं इस क्रीम को यूज करना बंद कर दे और डोक्टर से कॉंटेक्ट करे उम्मीद करता हूँ दोस्तों अब आप समझ गए होगे दोस्तों अगर आपको ये लाइट क्रीम की फिल्फोमेशन फिल्जान करें दोस्तों अगर आप माशनल परने ने तो शनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को चाहते चाहते श्यादर शेयर करें थैंक्यू दने